कर्मनाशा की हार कहानी का सारांश या कथावस्तु। भैरव पांडे एवं उनका भाई कुलदीप। कर्मनाशा नदी के किनारे नई डीह नामक एक गांव है, जिसमें पैरों से अपाहिज भैरव पांडे नामक एक पंडित रहता है। उसका छोटा भाई कुलदीप जब दो वर्ष का था, उन दोनों के माता पिता की मृत्यु हो गई। भैरव पांडे ने ही छोटे भाई कुलदीप का पालन पोषण अपने पुत्र की तरह किया। कुलदीप अब सोलह वर्ष का युवक हो गया है। भैरव पाण्डे का अपना पुश्तैनी मकान, जिसमें भैरव पाण्डे सूत कात कर जनेऊ बनाते, जजमानी चलाते हैं। इसके अतिरिक्त कथा बाँचते, अपना एवं अपने भाई का भरण पोषण करते हैं। कुलदीप एवं विधवा फुलमत में प्रेम। एक दिन चांदनी रात में मल्लाह परिवार की विधवा फुलमत भैरव पांडे के यहाँ अपनी बाल्टी मांगने आई थी। बाल्टी देते समय कुलदीप फुलमत से टकरा जाता है। फुलमत मुस्कुराती है। कुलदीप उसकी ओर मुग्ध दृष्टि से देखता है। इसके बाद दोनों एक दूसरे से प्रेम करने लगते हैं। भैरव पांडे के गुस्साने पर कुलदीप का घर से जाना। एक दिन चांदनी रात में कर्मनाशा की तट पर कुलदीप एवं फुलमत मिलते हैं। पहले से ही दोनों पर नज़र रख रहे भैरव पांडे को कुलदीप पर इतना क्रोध आता है कि वह उसे गाल पर थप्पड़ जड़ देता है। इस घटना के बाद कुलदीप घर से भाग जाता है और बहुत ढूंढने पर भी नहीं मिलता। कर्मनाशा नदी में बाढ़ का आना। कुलदीप को घर से भागे चार पाँच महीने बीत चुके हैं। कर्मनाशा नदी में बाढ़ आती है, जिससे होने वाली तबाही की आशंका से सभी भयभीत हैं। गांव वालों में यह अंधविश्वास प्रचलित है कि कर्मनाशा जब उमड़ती है तो मानव बल अवश्य लेती है। फुलमत द्वारा बच्चे को जन्म देने की खबर गांव में फैल जाती है और गांव वाले कर्मनाशा की बाढ़ का कारण फुलमत को ही समझने लगते हैं। उसके बच्चे को उसका पाप समझते हैं। उनकी धारणा है कि फुलमत की बलि पाकर कर्मनाशा शांत हो जाएंगी। भैरव पांडे का अंतर्द्वंद। जब यह सूचना भैरव पांडे को मिलती है तो पहले वे सोचते हैं कि चलो अच्छा ही है, परिवार के लिए कलंक बनाने वाली अपने आप ही रास्ते से हट जाएगी। लेकिन फिर उन्हें यह व्यवहार क्रूर अमानवीय लगने लगता है और उनके मन में भावनाओं का संघर्ष होने लगता है। अंत में सत्य एवं मानवीय भावनाओं की विजय होती है और वे फुलमत एवं उसके बच्चे को बचाने चल पड़ते हैं। भैरव पांडे का अडिग एवं निर्भीक व्यक्तित्व। कर्मनाशा नदी के तट पर गांववासियों से घिरी फुलमत के पास पहुंचकर भैरव पांडे निर्भीक स्वर में कहते हैं, उसने कोई पाप नहीं किया है। वह उसके छोटे भाई की पत्नी है, उनकी बहू है और उसका बच्चा उसके छोटे भाई का है। मुखिया इसे भी पाप कहकर इसका दंड भोगने की बात करता है। तब भैरव पांडे कठोर स्वर में कहता है कि यदि वे एक एक करके पापों को गिराने लगे तो वहीं से सभी लोगों की कर्मनाशा की धारा में जाना पड़ेगा। सहमे हुए सभी भैरव पांडे की चट्टान की तरह अडिग व्यक्तित्व को देखते रह जाते हैं। कर्मनाशा की लहरें इस सूखी जड़ से टकराकर पछाड़ खा रही थी, पराजित हो रही थी। कर्मनाशा की हार वस्तुतः रूढ़ियों की हार है।